से पहले तो हम यह जानते है कि दुरपधी मुर्भु कौन है और उनकी व्यक्तिगर्च जीवन क्या दरसाती है। दुरपधी मुर्भु का जन 20 जून 1958 को पुरिशा के मेरवन जिले के बैदा पोशी गवं में एक संधाल पड़िवार में हुआ था। उनके पिता का नाम विरंग्ची नरायन टूटू था। उनके दादा और पिता एक ही गवं के परधान रहा चुके थे। उन्होंने श्याम चन में मोशे विवा किया और उनके दो बेटे और एक बेटी हुई। रहते हैं ना जिनका कोई नहीं होता वो दूसरों में अपने बच्चों और पड़िवार को ढूनने लगते हैं। दुरवागे बस उनकी डोनों बेटों और पती की अलग अलग समय पे अकाल मिर्थी हो गई। उन्होंने अपनी एक लोती बेटी का विवा गुबनेश्वर में करवाया और निकल पड़ी समाज कल्यान में जहां उन्हें आगे का जीवन जीने का उतेश और अनेको हसहारे बड़िवार मिलें। जिनमें वो घूई मिलकर और उनकी मदद में अपना जीवन समर्पन कर दिया। दोस्तों मुर्भू ने शाहर उनीश्वर संतानवे में रहरंग पूर नगर पंचायत के पार्शोच चुनाओं में जीत दर्ज कर अपनी राजनीतिक जीवन का अरम किया था। उन्होंने भाजपा के अनुशुची जिनजाती मौर्चा के उपाध्यक्ष की रूप में कार्ड किया। और साथी भाजपा की आदिवाशी मौर्चा की राष्टी कारकार्णी की सदस्वी राजु किया। दोस्तों त्रोपदी मुर्मुर को उडिशा की मयर्वन जिले की रायरंग पूर्शीट से 2000 और 2009 में भाजपा की टिकट पे दो बार जीत मिली और विधायक भी बनाई गई उनको 2000 और 2004 के वीच वालीज्य, प्रिवहन, अर्वाद में मतश्य और पसू संसादन विवाद में मं मुर्मुर मैं 2015 में उडिशा की नौनी राजपाल बनाई गई थी, उन्होंने शेयद हैमत की जगा ले थी, और दोस्तों धारकल की पहली महिना राजपाल का किताब भी द्रोपदी मुर्वो के नाम रहा, साथी वह किसी भी भारतिय राज की राजपाल बनने वाली पहली आ भारत की पंद्रवी और वरतवान राजपती पत्का 2022 में सफ़त लिया, वो भारत की राजपती के रूप में चुने जाने वाली जन्यातिय समुदाय से संबंदित फैली वैकती है और परतिवा पाटिल के बाद भारत की राजपती के रूप में शेवा करने वाली दूसरी म भूले तो कि ऐसे जानकारी बड़े वीडियो लगाता राते रहेंगे